नमस्कार and I welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ पिछले 24 से लेकर 30 घंटों में बहुत ही एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है। lakshadweep, ये जो शब्द है ना, ये ना सिर्फ इंडिया, इवन Maldives और कई कंट्रीज में लगातार ट्रेंड कर रहा है pm modi की इमेजेस के बाद। यहाँ पर आप देख पाओगे, इससे रिलेटेड आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे कि Maldives जिटरी, जिटरी होता है जब आप नर्वस हो, जब आपको पता लग जाए कि अच्छा अब संकट आ सकता है। तो Maldives आज के समय बहुत ज़्यादा जिटरी है। क्यों? क्योंकि lakshadweep लगातार दो दिन से टॉप ट्रेंड बना हुआ है इंडिया में, और इंडियंस अब ओपनली इस बारे में बातचीत कर रहे हैं कि छुट्टियां मनाने के लिए Maldives क्यों जाएं, लाखों रुपए Maldives में क्यों खर्चे, जबकि lakshadweep एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑल्टरनेटिव हो सकता है टू Maldives. हालांकि Maldives के लोगों ने जब इंडियंस की ये कमेंट्स देखी सोशल मीडिया पर, तो उसके बाद इंडियंस के बारे में कुछ रेसिस्ट कमेंट्स भी आई हैं Maldives के लोगों से। बट ओवरऑल एक बात तो तय है कि pm modi की जो लेटेस्ट विजिट है टू lakshadweep, इससे Maldives को झटका लगने वाला है टूरिज्म के मामले में। नाउ ये झटका कितना बड़ा होगा, this remains to be seen. Now सबसे पहले pm modi की जो पोस्ट थी कल की, ये मैं आपको दिखाता हूं। उसके बाद Maldives से क्या रिएक्शंस आए हैं ये भी हम जानेंगे। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे रिसेंटली भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये गए थे lakshadweep टापू को विजिट करने के लिए। इन्होंने बहुत सारी फोटोज पोस्ट करी और इंडियंस को ये बताया, सिंस pm modi एक बहुत बड़ी फॉलोइंग एंजॉय करते हैं सोशल मीडिया पे, तो इन्होंने भारत के नागरिकों को ये कहा कि आप lakshadweep टापू को देखिए, they are so beautiful, so serene, जो एक बार को आप काफ़ी बार फॉरेन कंट्रीज में ढूंढते हैं ना, वही ब्यूटी, वही एडवेंचरिज्म आपको lakshadweep टापू में भी मिल सकता है। ना lakshadweep आइलैंड्स को अगर मैं आपको मैप पे दिखाऊं तो आप नोटिस करेंगे कि ये एक्चुअली नेचुरल ब्यूटी के मामले में ना Maldives से भी ज़्यादा सुंदर है। ना यहाँ पे आप देख पाओगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत और lakshadweep टापू यहाँ पे आप देख पाएंगे, आपको मिल जाएंगे केरला के कोस्ट के बहुत ज़्यादा करीब। बहुत सारे छोटे छोटे टापू हैं यहाँ पर lakshadweep में, एटोल्स हैं और they are all very beautiful. हम अगर ब्यूटी की बात करें ना तो Maldives में जो आपको नेचुरल ब्यूटी मिलती है उससे ज़्यादा सुंदरता आपको lakshadweep में मिलेगी। Maldives में देखिए टूरिज्म ज़्यादा अट्रैक्ट इसलिए होता है क्योंकि टूरिज्म बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर वो अच्छा बना के बैठे हैं। प्राइमरली आप कह सकते हैं जो इनके विलाज हैं, Maldives के विलाज, आप अगर कभी सर्च करोगे ना Maldives हॉलीडे, Maldives वेकेशन, तो वहाँ पे जो पैकेजेस आते हैं कि जी हफ्ते भर में ढाई लाख रुपए, दो लाख रुपए, एक लाख रुपए के जो भी उनके पैकेजेस होते हैं, उसके पीछे मेन आकर्षण है Maldives के विलास, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर। lakshadweep पे देखिए कोशिश होती है कि ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर हम डेवलप करें, मगर हमेशा एनवायरमेंटल कंसर्न को लेकर काफ़ी बार प्रोटेस्ट होते हैं इसको लेकर के देखिए lakshadweep में ऐसी कंस्ट्रक्शन हमको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। इस वजह से ना lakshadweep टापुओं का जो टूरिज्म पोटेंशियल है इसे हम प्रॉपरली टैप नहीं कर पाए। Maldives ने आप कह लो एनवायरनमेंट की इतनी चिंता नहीं करी, उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया और आज के समय आप देखिए तो टूरिज्म से Maldives बहुत सा पैसा कमा रहा है।
और ये पैसा आ कहाँ से रहा है? इंडियंस की जेबों से ही। देखिए 2021-22 के आसपास से इंडिया नंबर वन सोर्स बन गया था for tourist arrivals in Maldives. बहुत सारे इंडियंस जाते हैं Maldives में, कई हनीमून मनाने के लिए जाते हैं, कई छुट्टियों के लिए जाते हैं। बहुत सारे जो सेलिब्रिटीज़ हैं हमारे, ट्रेंड चला हुआ है, आपने नोटिस किया होगा, हमारे देश में कई सेलिब्रिटीज़ हैं वो Maldives जाकर विला में फोटोज़ वगैरह उसकी पोस्ट करते हैं, बाकी लोग वो सब फोटोज़ देखते हैं, वो भी प्रेरित फील करते हैं कि अच्छा जी Maldives जाएंगे। इस सब में ना lakshadweep कहीं काफ़ी पीछे छूट गया है और अब और pm modi अब यही रिमाइंड करवा रहे हैं देश के लोगों को कि देखिए lakshadweep का भी ऑप्शन आपके लिए ओपन है। ज़रूरी नहीं है कि आपको अगर आइलैंड की ब्यूटी एंजॉय करनी है, आपको नेचर के करीब बैठना है तो आपको Maldives के विलास में ही जाना होगा, आप lakshadweep में भी जा सकते हैं। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे आपका आएगा, अचानक से pm modi ये बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि देखिए यहाँ पर रीज़न बहुत ही सिंपल है। Maldives की जो करंट गवर्नमेंट है ये हर एक स्टेप उठा रही है इंडिया को नुकसान पहुंचाने के लिए। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अगर बताऊं तो Maldives की सिक्योरिटी की जो जिम्मेदारी है ये काफ़ी हद तक इंडिया पे आती है। अभी भी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था ना, न्यूज़ आई है कि Maldives में 5.4 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया है। ना मुझे लगता नहीं है कि इतने मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक से कोई सुनामी आएगी या, या फिर Maldives में कोई बड़ा नुकसान होगा, बट Maldives के आसपास भूकंप आते रहते हैं और कोई बड़ी बात नहीं है कल को कि इंडिया एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च करे Maldives की हेल्प करने के लिए। उसके अलावा भी जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, इंडिया के लोग ही Maldives में जाकर पैसा खर्चते हैं, लाखों रुपए के पैकेजेस परचेज करते हैं, जिससे Maldives की इकोनॉमी फ्लोट भी करती रहती है। तो इंडिया देखिए इनके लिए इतना इंपॉर्टेंट कंट्री है, मगर तब भी आज के समय मोहम्मद मुइज़ू जो नए प्रेसिडेंट बने हैं Maldives के, इनका इतना ज़्यादा एंटी इंडिया स्टांस है ना कि ये इंडिया को अभी तक विजिट करने के लिए नहीं गए। ये पहले गए टर्की में, अब ये जा रहे हैं चाइना में। इंडिया की गवर्नमेंट से जब पूछा गया कि ये जो Maldives की सरकार है ये किस तरीके से इंडिया को ट्रीट कर रही है, पहले टर्की में जा रही हैं फिर चाइना में जा रहे हैं, जबकि इंडिया दोनों कंट्रीज से कई गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Maldives के लिए। देखिए इंडिया का जवाब अभी के लिए ये है कि Maldives की सरकार की मर्जी, ये जहां मर्जी जाएं जा सकते हैं, वहां पर हमारी कोई जुरिस्डिक्शन नहीं आती, they are free to do what they are doing. मगर साथ ही साथ ना एज ए होल अब इंडिया में हमें इस बात को लेकर अवेयरनेस जगानी होगी कि लिटरली हम लोग एक फैशन ट्रेंड के नाम पर या फिर आप कह लीजिए ओवरऑल सेलिब्रिटीज़ को फॉलो करने के नाम पे ना हम लोग लाखों करोड़ों रुपए खर्च रहे हैं Maldives में छुट्टियां मनाने के लिए, और धीरे धीरे इस पैटर्न में चेंज की आवश्यकता है। और आप देखोगे जब इंडियन टूरिस्ट उस संख्या में Maldives में नहीं आएंगे जैसे एक टाइम पे आया करते थे, अपने आप ही Maldives का जो स्टांस है अबाउट इंडिया, रिगार्डिंग इंडिया, इसमें एक बड़ा बदलाव आप देखेंगे। मगर ये परिवर्तन लाना आसान होगा नहीं, इसमें टाइम लगेगा। pm modi ने आप कह लीजिए एक पहल करी है और ये सब जो फोटोज़ अपलोड करी है अबाउट lakshadweep, इससे डेफिनेटली इंडिया के कई हिस्सों में क्यूरोसिटी, जिज्ञासा जागेगी अबाउट lakshadweep. बट अभी ना हमें ये भी कहीं ना कहीं इंतज़ाम करना होगा कि इंडिया के जो बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं, जिनको लोग अंधा फॉलो करते हैं, मतलब हमारे देश में अरे सेलिब्रिटीज़ हैं, ऐसे मूवी स्टार्स हैं, वो कल को मतलब पैंट ऊपर शर्ट नीचे पहनेंगे, लोग उनको कॉपी करना स्टार्ट कर देंगे, लोग कहेंगे ये नया फैशन है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि जो बॉलीवुड स्टार्स हैं, उसके अलावा जो कॉलीवुड स्टार्स हैं और वेरियस और हमारी जो मूवी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके स्टार्स हैं, उन्हें हम lakshadweep में लेके जाएं, अंडमान निकोबार आइलैंड्स में वो जाएं, वो पोस्ट करें कि देखिए this is India, this is beautiful. आप यहाँ पर भी जो जेन्युइन नेचुरल ब्यूटी है, आइलैंड ब्यूटी, इंडियन कल्चर के साथ आप एंजॉय कर सकते हैं within the country of India. ज़्यादा अफोर्डेबल रहेगा, इंडियन इकोनॉमी को आप हेल्प कर रहे होगे। तो ये मैसेज फैलाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी भी मैं देख रहा था कि कई Maldives के लोग बहुत ज़्यादा एरोगेंस से कह रहे थे कि देखिए lakshadweep कैसे बीट करेगा Maldives को, lakshadweep में अभी इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं। बिल्कुल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, but at the same time Lakshadweep India का पार्ट है। इससे देखिए lakshadweep को एक मेजर एडवांटेज मिलता है। एंड आई थिंक इंडिया को एटलीस्ट कोशिश करनी चाहिए कि Maldives में जो हमारा टूरिज्म अभी जा रहा है इसमें कुछ करेक्शन आए और एटलीस्ट 30 से 40% लोग जो हैं ये Maldives की जगह इन द फ्यूचर lakshadweep में छुट्टियां मनाना पसंद करें। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आज आखिरी दिन है Unacademy की मैसिव सेल का। आज रात 12 बजे ये सेल हो जाएगी खत्म। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे आपको करना है क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का UPSC कॉम्बो पैकेज। और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। 50% का आपको मिलेगा डिस्काउंट, साथ ही साथ कोर्स की जो वैलिडिटी है ये भी 6 महीने बढ़ जाएगी। So use the code PD10 and save money. आज रात 12 बजे ये ऑफर खत्म हो जाएगा।